हाई फ्रेंज काठिया वड़ी कीचन मा तमारू स्वागत छे तो आजे बनावी सुँँ आपड़े ब्रेट पकोडा ब्रेट पकोडा फटापट बनी पण चसे अरे टेस्ट मा एक दम टेस्टी बन से चेनल मा नावा हो ने चेनल ले सब्सक्रेब ना करी होई तो चेनल ले प लाल मर्च पावडर, हड़दर पावडर, हींग, आमचूर पावडर, गरममसालो अने तेस्ट अनुसाल निमक लेसुँँँँँँँँँँँँँँद्ध कोडा नमस्तालो बन्नाव मा टे एक मट्टउ मटेटान पेलाजपविने राख और डूंगडीने चीनी कट करीलेशु म्तुर लिला ताणा लिथा छे तो लिला ताणा ने पन कट करीलेशा छे बे लिला मर्च अन्य एकी चादूनों टुकड लितो छे तु तेन खाननणीमा खांडी लितो छे रेग्यूलर मसाला लेसु तो वन टीस्पुन लाल मर्चु पावडर, हड़दर पावडर, गरम मसालो, हींग, आमचुर पावडर अन्न टेस्ट अनुशार निमक लेसु तो लाल मर्चु पावडर अन्न लिलू मर्चु बन्ने लितू छे तो तमेच लुत्ती कुखा ताव एप्रमाणे बन्ने ने एकजेस करीने लेवानू छे तो बता इंग्रिडेंस तही आर छे थोड़ी वर माटे साइड में राकी देशु तो मसालो बनाव माटे एक मोट्ट मसाला नाकसु तो रेगिलर मसाला नाकी अन्ने जे डुंगली जीनी कट करने राकी दुंगली नाकसु तो डुंगली निमे कट करने नाकी छे चो तमारी पासे टाइम नो हुए चो तमे डुंगली ने चोपर माँ चोप करीने पन नाकी सको चो तो लिलू मर्चु अन्ने आ तो बध्धा इंगरीडेंस छे ते सारडी ते मिक्स थाइ गया चे तो ब्रेट पकोड़ा बन्नाव मात्ये मसालो triple तय drowned थोड़ी वार माटे साइड मा राखी देशूं तो बेटर बनाओ माटे एक मोटु बावुल लेशु तो बावुल मापड़े जे बेटर बनाओ माटे जे बेसन राख्यो तो ते बेसन नाक सुँ तो बेसन नाक याने जे रेगिलर मसाला राख्या ता ते रेगिलर मसाला नाक सुँ तो लाल मर्चु पावडर तमे जे लुत પહુખા તોહં આમય્મારે નખવાનો છે તો મે આઇ આહ આઉચુર પાવઢંળ નાકું છે આમચુર પાવળન નિશગે જઓ તમ मिक्स करी देशू, तो पाणी एक साथे नथी नाकवानू, पाणी पेल आपणे थोड़ू नाकसु जरूर पड़े तोज आपणे बीजु पाणी नाकवानू छे, तो पाणी छे ते ओछू त्यू चे तो अपणे बीजु पाणी राख्यों तो अट्वर्धा भागडू, त पाणी नाकसु पाणी नाकी आने पाणी नाकी आने पाणी पने सारीते मिक्स करी देशू, तो बेटर माँ पाणी वधिनों चे तेना माटे आपणे थोड़ू थोड़ू पाणी नाकतु जावानू छे, अने बेटर ने सारीते मिक्स करतू जावानू छे, तो बेटर ने रचैन आपड़ा आरी थे बनावी लवाँ छे जो बेटर पातलू हसे या ब्रेट पकोड़ा चे तरका ब्रेट शार सारा बनसे ब्रेटर सारा ब्निसे जलब्रेट तसार पकोड़ी पर ग्रुसर要 नावाँ सबसल्स ब्रेड मां सार रिते लगावी देशूं तो ब्रेड उपट सार रिते मसालों लगावी और बीची आपड़े ब्रेड नी स्लाइड लेशूं और आपड़े मसाला वाड़ी ब्रेड नी स्लाइड उपर कोरी स्लाइड मुखी देशूं और आ रिते हाथे तिन प्रेस करे देश तो ब्रेड मेंसालों सारी ते फराई योचे ब्रेड पकोडा तयार चे थोड़ी वार माटे साइड मारा कि देशूँँँँँँद ने फ्राई करवा माते गेस चालू करसूँ एकड़ाय मुग्सू औने गरं थावा देशू કળય સારીતે ગરમ થે જે પછે આપણે તેમાં તેલ નાક સું તેલ નાક યને તેલ ને પણ સારીતે ગરમ થાવા તેલ સારીતે ગરમ થે પછે આપણે બરેટ પકોડા ને ફ્રાય કરવાના છે જે બેટર તેર કરને રાખ્ય તે પકોડા ને ફ્રાય કરવા આમાટે તેલ છે તે સારિતે ગરમ થઈયું છે તો હવે આપણે તેમાં એક પકોડુ નાક પકોડા ને પકોડા ને પકોડા ને ફ્રાને ફરાય કરિલે સું તે પકોડા ને તેમે છેરે ફરાય કરો છો તેયા અને ટેષ્ટ માં એગદા ટેષ્ટી બંસે અને જો તેમે આરીતે બરેટ પોકોડા બનાવીયા હોય અને તેમારા પંરીં પેજેજ નેંવીએવયા જોઓમાટે જોઓમનેજ જોમાટેજ જોમાટેજ જોમાડ જાંથમે જોમાજેજ જોદેજ